दिवान टोडर माल सिख इतिहास दा ओहो महान पात तरह जिसनों अपने इस्ट दे लगते जिगरां दे अंतिम ससकार ले संसार दी सब तो कीमती जमीन खरीदी एह दूती कारणामा करके ओहो रतो रात सिख पांथ दियां अत आदर योग शक्सियतां वीचे शामल होके ने कारवी काट नहीं है दिवान टोडर माल दे जन्नमस्थान खांदान जीवन अते वारसा बारे इतिहास दे भिच ज्यादा जानकारी नहीं काई कन दवान टोडर माल सरहंदी नो अकवर्दा वित मंतरी दिवान टोडर मल होन बारे पुलेखा खा जानते ने दो मादे जीवन काल दे विच करीब 125 साल दा फर्क है मन्या जानदा है कि हुजात दा जैन खत्री सी अते गुरू कारदा अतियंत शर्दालू सी ओ उस विले सरहंद सुबे दाइक सब्तों अमीर बपारी ते मजज़ दरवारी सी पट्याडा स्टेट गर्शियर दे मतावक उसदा जदी पिंड काकडा सी जो समाना पट्याडा सड़क उते है ते हुन थाना सदर समाना दीन ओंदा है उना दे जर्म तो पेला है उना दे पुर्खे कारोबार कारण पिंड छड के सरहंद वसके सा उना दी अमीरी सरकारी परवाव अते शानों शौकत इस गालतों सामने आउंधी है के उना दी रिहाईश जहाजवेली सरांद दे सुपधार वजीर खान दे महल दे बिलकुल नजदीक सी सन 26 दसंबर 1704 इसमीनों वजीर खान दे हुकम देना सहवजादा जुरावर सिंग अते सहवजादा बाबा फते सिंग नों शहीद कार दीता गया सी अते माता गुजर जीवी शहीद होई सान सहवजादें आते माता जीदी शहीदी तो बाद डर्दे मारे किसे दीवी हिम्मत ना पई के उना दा वीदी पूरवक अंतिम ससकार किता जा सके उस वेले सरांद विच हिंदू वड़ी गिनती विच वास दे सान अते उते हिंदूआं दे कई शम्शान काट भी मजूद सान फिर सहवजादें अते माता जीदा अंतिम ससकार उते क्यों ना किता किया क्यों उना दे अंतिम ससकार दे ले इस जमीन खरीदनी पई लगदा है के सुबे दारदा दिल गुरू का रप्रती नफरत ना एनना परेया होया सी उना दी शहिदी तो बाद भी उस दा मन शांत ना होया ओह पवीतर देहा दावी अपमान करना चांदा सी उस दी इच्छा सी के उना दा सिक रहू रिता मतावख ससकार ना हो सके उसने हुकम जारी कर दिता के माता जी अदे सहवजादियां दा अंतिम ससकार किसे शमशान का आठविच ना किता जावे एबी सपस्ट हो सकता है कि जदो दिवान टूडर मल ने तरले मिंता करके देहां परावकितियां होन ताकि से सुचा नंद वरगे स्याने ने सुब्वेदार नो सला दिती होवे के सेट को बहुत पैसा है जे उसने अंतिम ससकार करना है ता उसनो जगां खरिदनी चाही दिया इसलिए लगदा है कि सुब्वेदार ने उसनो शर्ता अदीन ही देहां देती हैं सान सरकारी कहर दे डर कारन सरांद दे किसे जमीदार दी जमीन देन दी हिम्मत ना पैसी अखीरी का जमीदार चौदरी अत्ता जमीन वेचनली राजी हो गया पर उसने भी राज के दिवान दी मजबूरी दा फाइदा उठाया उसने शर्त रखी कि जे जमीन चाही दिया ता उस दी कीमत सोना विचा के देनी पवेगी कहीं ता केंदेने के उसने सोने दे सिके खड़े कारके कीमत लई सी उस वेले सोने दी शर्फी दा साइज करीव सवा इंच अते पार करीव एक तोड़ा होंता सी जे शर्फियां खड़े रुख रखियां गयां होन गयां तां 78,000 दे करीव शर्फियां विचोनियां पईयां होन गयां इस कारण दिवान दी सारी पुझी जमीन खरीदन विच लाग गया थे कारबार गैने पह गया पारूस महान इनसान ने अपने नुकसान दी कोई परवा ना किती अते अपने विश्वाशन डोलन ना दीता उसने अपना सब कोज दावते लागे गुरू जी अते सिखी दी महान सेवा किती बाबा बंदा सिंग बहादर ने जदो सन मई 1710 इसवीदे वीच सरंध फ़ते किती ता उना नो भी दिवान टोडर मालदी इसकुर्बानी बारे पता सी दिवान टोडर मालदे कारणो कोई नुकसान ना पहुंचाया किया सुबा सरंध वजीर खान बहुती जालम बेरहमते पापी इनसान सी उसने बाबा मुती राम महरादा सारा परिवार सिर्फ इसलिए वेलने वीच पीड के शहिद करवा दिता सी कि उसने माता गुजरी जिया थे सहवजादिया थे ठंडे बुर्ज वीच दुद ना सेवा किती सी इसलिए ओहु एक इमे बरदास्ट कर सागदा सी कि कोई उसनी हुकम दूली करके सहवजादिया थे माता जिदांतिम ससकार करे जब उसनों दिवान टोडर माल थे इस गुना भारे पता लगया तां उसने चहर दिवान उते टूट पया उसने दिवान टोडर माल नूँ बिलकुल बबाद कर देता अपने परिवार दी सुरुख्या ले दिवान नू अपना जम्या जमाया कारबार रते कारोबार छट के इतियास दे हनेर्यां वीच गुम हो जाना पेया इस तो बाद उस दे परिवार जा उस दे आखरी दिना बारे कोई जानकरी नहीं मिल दी उना दी जहाज हवेली नू बाबा बंदा सिंग बाहदर रते उना तो बाद सिख मिसला दे सरांदो दे हमले दोरान पूरी इज़त बक्षी गई किसे ने उसनों नुकसान पहुंचान जा लूटन दी कोशिश नहीं किती पर लावारिस पई हवेली होडी होडी वक्त दे थपेडियां ते नजायस कबजयां का टैंड लग पई सिख पांथ वीच दिवान टोडर मल दा बहुत स्थकार है उना दी याद विच गुर्द्वारा फदेगार सहे विखे बहुत विशाल दिवान टोडर मल दिवान हाल बनाया होया है गुर्द्वारा फदेगार सहे वदे गुर्द्वारा जोती सुरूप विचालडी सडक दा नाम दिवान टोडर मल मारग है जीटी रोड़ तो सरांदनों और वाली सड़क उते एक शांदार दिवान टोडर मल स्वागती द्वार वी उसारे गया ए अत्यानत जरूरी है कि इतिहास कार दिवान टोडर मल वरगे मान इनसान दे वारसां वारे खोज करके उनानों दुनिया दे सामने लेओन ए उस नेक इनसान मों सची सुची शर्दाजली होवेगी